हाय फ्रेंड, Rima चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो लेके आए हैं। इसे लास्ट तक ज़रूर देखिए। आप हमारे वीडियो को लास्ट तक नहीं देखते हैं, बीच में स्किप कर लेते हैं तो उसमें आपको कुछ समझ में नहीं आएगा कि हम बताना क्या चाह रहे हैं, आप सीखना क्या चाहते हैं। आप बस थोड़ा सा ओपन किए तुरंत इसको बंद कर देते हैं। प्लीज़ प्लीज़ आप मेरे वीडियो को लास्ट तक एक बार ज़रूर देखें, तब आपको समझ में आएगी कि हम क्या बता रहे हैं, क्या बोलना चाह रहे हैं। अगर हमसे कोई त्रुटि हो तो प्लीज़ आप हमें गाइड भी कर सकते हैं, बता भी सकते हैं कमेंट बॉक्स में आके। अगर हमसे कुछ पूछना भी चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे कमेंट बॉक्स में आके मेरे से पूछिए, बातें कीजिए। तो आइए शुरू करते हैं। जैसे हमने एक ये कंबल लिया है, ये कंबल फट गई थी, देख सकते हैं, ये थोड़ी थोड़ी कहीं से फट गई है। तो या तो हम इसे किसी को दे देते हैं, चाहे फेंक देते हैं। तो ऐसा क्यों करते हैं? थोड़ा सा मेहनत कर देंगे तो ये लॉन्ग टाइम के लिए अच्छा बन हो सकता है, बढ़िया बन सकता है। थोड़ा सा मेहनत तो करना पड़ेगा आपको। तो कैसे करना है? सबसे पहले आपके घरों में पुरानी साड़ी, चुन्नी, चाहे चादर कुछ भी है जो जिसका लुक अच्छा हो, देखने में सुंदर हो। जैसे हमने ये साड़ी ली है, इसका यूज कर देंगे इस पे। इसके साथ हमने एक पहले भी एक बना रखे हैं, उसको आपको दिखाएंगे कैसे बनाने हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं कैसे बनेगा। फ़िलहाल तो मैं आपको पेन और कॉपी पे ही बताऊंगा कैसे बनाने हैं, उसके बाद आपको दिखाऊंगा कि हमने कैसे बनाया है। मान लेते हैं ये कंबल हो गया, ये आपका कंबल हो गया। अब क्या करना है, जो साड़ी होती है ये कंबल के बराबर नहीं होती है, छोटी होती है, यहाँ तक ही होगा। फिर आप क्या करोगे, तो साड़ी में से पहले यहाँ से यहाँ तक एक पल्ला काट लिया, फिर एक दूसरा पल्ला काट लिया। तो जो दूसरा पल्ला काटेंगे उसमें से यहाँ से यहाँ नाप कर जितना इंच होगा उतना कपड़ा उसमें से निकाल के ये फर्स्ट वाले पल्ले में जोड़ लेंगे। ठीक। फिर एक और पल्ला काटेंगे और जो बचा हुआ कपड़ा है इतना इस, इसमें जो अटैच करके जो एक्स्ट्रा कपड़ा बचाए हैं उसमें से फिर इतना कपड़ा नाप के उसमें भी अटैच कर लेना है। तो दो पल्ले तैयार हो गए। अब दोनों को क्या करना है, पहले आपको ये तीन तरफ से सिलाई कर लेनी है। ठीक। पहले कंबल का मेजरमेंट नाप लेना है, कितना इंच है, कितना इंच लंबाई, कितना चौड़ाई है। ठीक। उतना नाप के फिर जो साड़ी का पल्ला है उस पर उससे आधी आधी इंच चारों तरफ से एक्स्ट्रा लेंगे, आधी इंच, ज़्यादा नहीं लेना है, ज़्यादा लीजिएगा तो कपड़ा बाहर निकल जाएगा। आधा इंच एक्स्ट्रा लेके सिलाई लगा देनी है। कितना सिलाई लगाना है, तीन तरफ से, एक तरफ ओपन रखेंगे। फिर कंबल को इसके अंदर इन कर देंगे। ठीक। कंबल इन करने के बाद इसको चारों तरफ से अच्छा से बैठा लेंगे। बैठाने के बाद हाथ के सहायता से पहले इसके चारों तरफ थोड़ा सा जगह छोड़ के ऐसे इतना इतना चारों तरफ से स्टिच कर देंगे। ठीक। फिर यहाँ बीच से लेके एक स्टिच इस कोने पे, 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 फिर ऐसे ऐसे आप कैसे भी स्टिच कर सकते हैं, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। तो ऐसे स्टिच लगा लेंगे। ऐसे स्टिच लगाने से ये होगा कि साड़ी घुपचेगा नहीं, ये इसमें सटा रहेगा और किसी प्रकार की दिक्कतें आपको नहीं आएगी। और ये जो कंबल था ये बहुत ही सुंदर बिछावन के रूप में बन जाएगा। तो दिखाते हैं आपको हमने कैसा बनाया है, तो आइए। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, हमने ये कंबल का ही बनाया है, कितना अच्छा लुक है। आप भी ऐसा बना सकते हैं थोड़ा सा मेहनत करके। तो प्लीज़ अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब एक ज़रूर कर लें, लाइक ज़रूर कर दें और ढेर सारा प्यार दें ताकि मैं चैनल पे आगे भी कुछ काम कर सकूं।
थोड़ा सा हेल्प आप कर दोगे तो मेरा चैनल मोनेटाइज हो जाएगा। तो प्लीज़ दोस्तों थोड़ा सा हेल्प करो, मेरे इस वीडियो को पूरा एक बार ज़रूर देखो और अच्छा लगे तो अपने दोस्त फ्रेंड फैमिली को शेयर ज़रूर करो, बताओ। और कोई भी बात पूछनी हो तो मेरे कमेंट बॉक्स में आके ज़रूर एक बार कमेंट करो कि हमें ये कैसे करना चाहिए, कैसे पूछो, हम ज़रूर बताएंगे आपकी समस्याओं को। तो आप देख सकते हैं ये मैंने इसमें थोड़ा दो साड़ी का उपयोग किया था, एक नीचे ये वाला लगाया था और ऊपर ये पीला कलर का साड़ी था वो लगाया। तो देख सकते हैं कितना अच्छा हो गया। ये कम से कम जल्दी नहीं फटेगा, लास्ट टाइमिंग तक जाएगा और देखने में भी अच्छा लगेगा। तो अगले वीडियो में आपके लिए कुछ और लेके आएंगे, तब तक के लिए बाय फ्रेंड, नमस्ते।